पूरे दिन लगी रहेगी चंद्रमा विशाखा नक्षत्र में दिन भर साम 5 बज़ कर 20 मिनट तक चलते रहेंगे तत पस्चात अनुराधा नक्षत्र में प्रवेश कर जाएंगे विशाखा नक्षत्र के नक्षत्र स्वामी ब्रियस्पति देव हैं आज के जन्मे जातक सुंदर, स्वाभिमानी, बोलने में चतुर और सत्रूओं पर विजय पाने वाले होते हैं ऐसे जातक धार्मिक कारियों में तत्वर, धातु क्रियाओं के जानकार, इश्वर भक्त, आस्थाबादी और प्रवाव शाली व्यक्तित्यों के स्वामी होते हैं ऐसे जातक स्वतंत्र विचारधारा वाले बात चीत करने में पुशल, ब्यापारी, आध में रूची रखने वाले और उच्च अभिलासी भी होते हैं यदि सहयोगी लगन रहा मंगल और ब्रिहस्पति की इस्थिती अनकूल रही तो पून सफल होंगे चंद्रमा आज दिन में 11 बजे तक तुला रासी में ही चलते रहेंगे, ततपस्चात ब्रिश्चिक रासी में प्रवेस कर जाएंगे जो कि चंद्रमा की नीच रासी है, जिसके रासी स्वामी मंगल देव है मेश रासी के जातकों के लिए कारिक छेतर में उपसाह बना रहेगा सूरे का सिंग रासी में होना रचनात्मा क्रिया सीलता में मदद करेगा और आर्थिक योजनाय फलिपूत होंगी साजेदारी में लाव मिलेगा, उच्च अधिकारियों का सहयोग मिलता रहेगा पारिवारिक सुक्षांती और मा के स्वास्त में सुधार मासूस होगा मानसिक समवेदन सीलता बनी रहेगी और नीजी रिष्टे प्रगाड होंगे मगर वित्तिय संकट संभव है विद्याथियों के लिए आज का दिन सामाने रहेगा छोटी यात्राओं का योग बनता है और स्वास्त संबंधी सावधानी बनाए रखें और वाहन सावधानी से चलाएं ब्रिश रासी के जात्कों को कारे छेत्र में उपलब्धी हासिल होगी आपके रासी स्वामी सुक्र नीच रासी में चल रहे है स्वास्त पर विशेष ध्यान दे गुरू का चंद्रमा के साथ छठ में घर में बैठना और मंगल वक्यत्यू की यूती का नवे भाव में होना सावधानी की और संकियत देता है हाला कि नई कारियों जनाव के लिए समय अनकूल है सासन सत्ताव अधिकारियों का सहयोग मिलता रहेगा हर काम मन मुताविक फुरा होगा आर्थिक मामलों में सहयोग बना रहेगा मगर पारिवारिक चिंता अधिकारियों से बीरोधा भास और मन में नकारात्मक विचारों का उतार चड़ाव संभावित है संतान संबंधी सुख समाचार मिल सकता है सिक्षा प्रतियोगिता में सफलता मिलेगी वैवाहिक मामलों के लिए आज का दिन उनकूल रहेगा मित्थुन राशिके जात्कों के ब्यावसाई कुथान और नई कारी औजनाव के लिए समय उनकूल है साजेदारी के काम आज के लिए लावदायक रहेंगे अधूरे काम पूरे होंगे सरकारी काम को आज में सक्रिय भागीदारी बनी रहेगी आठिक पक्ष मजबूत रहेगा मगर राहू और बुद्ध के दूसरे घर में होने से कुछ कामों में अचानक गलत निरणे संभावित है सिख्षा प्रतियोगिता में सफलता मिलेगी और नई जानकारी हासिल करने में मदद मिलेगी मगर नकारात्मक बिचारों वाले ग्रक्तियों से दूर रहे मन थोड़ा अशांत रह सकता है खाने पीने में सावधानी बरते और स्वास सम्बंधी जटिलताएं संभावित है करकराशी के जात्कों के लिए उच्छ अधिकारियों का सहयोग मिलता रहेगा उच्षा कारे उर्जा मन मुताविक बनी रहेगी और नीजी निवेश के लिए आज का दीन अनुपूल रहेगा आथिक लाव आपके सक्रिय भागीदारी के उपर निर्भर करेगा चंद्रमा और ब्रिहस्वत्ति की यूती से मानसिक चिंता और मन के नकारात्मक विचारों में सुधार मिलेगा और पारिवारिक प्रेणा से उत्साह में विद्धी होगी हाला कि सत्रूपक्ष कमजोर रहेगा न्यायाले या सम्मंधित कामों में सफलता मिलेगी विद्याथियों को अध्यान अध्यापन में सहयोग मिलेगा मगर स्वास सम्मंधि आवसक साफधानी बनाए रखें और नीजी विष्टों में सकारात्मक सोच अपेक्षित है सिंग रासी के जात्कों का उर्जा अस्तर और अध्यठ विश्वास बना रहेगा और सारीविक रूप से अपने आपको स्वस्त महसूस करेंगे हलाकि ब्यावसाई की योजनाव में इस्तिरता आएगी और विकास के मार्ग प्रसस्त होंगे गुरु की प्रेरणा और मंगल का सहयोग लावदायक सिद्ध होगा सरकारी कामकाज पूरे होंगे आर्थिक पक्ष सामानी रहेगा मगर अनावर्शक खर्च, वार्द विवार्द संबन्दी मामले, दोसा रोपन और पारिवारिक तनाव की इस्तिती भी संभावित है हलाकि ग्रिहोपयोगी वस्तों में ब्रिध्धियोगी और विद्यातियों के लिए आज का दिन अनकूल है अध्यान अध्यापन में सफलता संभावित है और वैवाहिक मामलों के लिए आज का दिन अनकूल रहेगा कन्या राशी वाले जातकों के लिए आज का दिन कारे चमता को बढ़ाने वाला होगा गज केशरी योग के दूसरे भाव में बनने से उर्जावान महसूस करेंगे और आर्थिक सहयोग बना रहेगा आपकी उर्जा और आत्मिश्वास राचनात्मक कारियों में खर्चोंगे और सफलता मिलेगी नई कारियोजनाव के लिए समय अनकूल है, साजेदारी के कामों में भी लाव सम्भाव है मगर संतान संबंधी चिंता लगी रहेगी, सिछ़चा प्रत्योगिता में सफलता सम्भावीत है अच्छे कामों में निवेश का योग बना हुआ है मगर आर्थिक निर्णे लेने में सावधानी अपेक्षित है, मा के स्वास्त के प्रतिचिंता संभावित है फिटनेस के लिए अपनी दिन चर्या में योगा वा व्यायायाम को सामिल करें, अच्छा महसूस करेंगे तूला राशी के जात्कों के लिए आज का दिन विशेस होगा, गुरु चंदरमा के यूती दोपहर तक बनी रहेगी, चंदरमा अपनी नीच राशी में प्रवेश कर जाएंगे जिसका मिला जुला फल, प्रयासों को बढ़ाने वाला और मानसिक संतुष्टी और आत्मिश्वास की व्रिध्धी करने वाला होगा कार्य वजनाएं सफलता पूरवपूरी होंगी, कुछ अतिरिक्त जिम्मेदारी और नीजी निवेश का योग बना हुआ है आर्थिक लावमन मुताविक मिलता रहेगा मगर कार्य वजनाओं में यर्चने, सरकारी अवरोध और वाद विवाद से बचे और नकारात्मक विचारों वाले व्यक्तियों से दूरी बना कर रखे संतान सम्मंदी मामलों में सहयोग मिलेगा और सिक्षा प्रत योगिता में सफलता मिलेगी किसी समारों में सम्मानित किये जाएंगे और वयवाहिक मामलों के लिए आज का दिन अनकूल रहेगा ब्रिश्चिक राशी वाले जात्कों के लिए सोच और कारेशली में बार बार परिवर्तन संभावित है मगर सकारात्मक पूर्जा और काम करने की छमता बनी रहेगी आर्थिक लाफ मन मुताबिक मिलता जाएगा और साजेदारी लाफ गायक रहेगी संबंदिर मामलों में यात्रा संभावित है ब्यावसाई की स्थिरता कायम रहेगी रचनात्मक पहलू सगरी रहेगा मगर धैर और संयम रखना चाहिए विद्यातियों के लिए आज का दिन सहयोगी रहेगा सिच्छा प्रत्योगिता में सफलता संभावित है कुछ कामों की रुकावटे हो सकती है मगर अतिरिक्त प्रयास सारसक होंगे और वयवाहिक मामलों के लिए शाम का समय अनुकूल रहेगा धनुराशिके जात्कों को कारिछित से संबंदित मामलों में सावधानी अप्यक्छित है अनावशक विवाद और रुकावटे संभावित है हलाकि आपके मेहनत के अनुसार योजनाओं का बिष्टार हो सकता है आवशक संसाधनों में खर्च की स्थिफी बनी रहेगी सरकारी कामकाज पूरे होंगे और अधिकारियों का सहयोग बना रहेगा संभन्धित मामलों में यात्रा संभावित है साजेदारी के काम आज के लिए लावदायक रहेंगे वैवाहिक मामलों के लिए आज का दिन अन्कूल रहेगा विद्यातियों को मेहनत का लाव मिलेगा स्वास संभन्धिय आवस्चक सावधानी बनाए रखें साथ ही वाहन सावधानी से चलाएं मकर राशी के जात्कों को अपने स्वास्त पर ध्यान देना चाहिए मगर कारी वजनाय सुचारू ढंक से चलती रहेंगी सासन सत्ताव अधिकारियों का सहयोग बना रहेगा अतिरिक्त कार्यभार महसूस करेंगे और कारेच्षेत में सहयोग मिलेगा बुद्ध राहू का साथ में होना और सूरी का आठ में होना साजेदारी में सावधानी आत्म दिश्वास में उतार चड़ाओ कारियों में रुकावट पत्नी के स्वास में गड़वड़ी और अपव्याय का संकेत देता है सक्रियता बनी रहेगे रुके हुए काम संपन्ध होंगे और सरकारी सहयोग कायम रहेगा मगर दो पहर बार व्यावसाईक उतार चड़ाओ संभावित है हाला कि लावदायक प्रस्ताव सामने आएंगे आपके बुद्धी कोशल से बिगड़ते हुए काम भी बनते जाएंगे किसी महिला के सहयोग से आपके प्रभाव में पिद्धियोगी प्रतियोगी भावना विक्सित होगी सासन सत्ता का सहयोग बना रहेगा विद्याक्तियों के लिगे आज का दिन अनकूल रहेगा सिक्षा प्रत्योगिता में सफंता मिल सकती है और बिरोधियों से सावधानी अपेक्षित है मीन राशी के जात्कों के सक्रियता और आत्मिश्वास में उतार चड़ाव बना रहेगा अपने ही कामों पर संदेह की स्थिती संभावित है चंद्रमा के ब्रियस्पति के साथ आठवे घर में होने से कारेच्षित की निरंतरता प्रभावित हो सकती है कोई आरोप लग सकता है और साजिस के सिकार हो सकते है मगर दोपर बाद नकारात्मक विचारों को बल मिलेगा साथ आठवानी बनाए रखें भावुकता में निरने लेना उचित नहीं होगा संतान संभन्दी चिंता लगी रहेगी सिक्षप्रत्योगिता में परिस्रम करना होगा आर्थिक लाव सामान रहेगा उस्वास संभन्दी आवसक साउधानी रखनी चाहिए साथ हैं वाहन साउधानी से चलाएं आज के लिए बस इतना ही कल फिर मिलेंगे ओम नमाशिवाए